नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Crack the Competition में। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम Delhi Police Constable के एग्ज़ाम के लिए जीके का एक महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट आपके साथ डिस्कस करेंगे, जो कि हमारे आने वाले एग्जाम्स की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसमें सभी क्वेश्चंस आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अपीयर होंगे और इनकी pdf के लिए आप हमारे telegram group या फिर WhatsApp group को ज्वाइन कर सकते हैं, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। सभी क्वेश्चंस previous year के क्वेश्चन पेपर से लिए गए हैं, इसीलिए सेशन को अंत तक देखिए और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कर दीजिए। शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन प्राचीन भारत में कुषाणों की दूसरी राजधानी थी? Which was the second capital of Kushan dynasty in India. तो कुषाण वंश की जो इंडिया में कैपिटल थी वो थी दोस्तों मथुरा, और जो इनकी मेन कैपिटल थी वो थी पुरुषपुर, जिसको कि प्रेजेंट टाइम में पेशावर के नाम से जाना जाता है। कनिष्क जो था वो कुषाण वंश का एक महानतम शासक था। अगला प्रश्न है, which of the following protect our body from infections. तो इन्फेक्शन से, संक्रमण से हमारी शरीर की रक्षा कौन करता है? तो डब्ल्यूबीसी या फिर श्वेत रक्त कणिकाएं जो हैं दोस्तों हमारे शरीर को इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करती हैं। ये हमारे शरीर के इम्यून सिस्टम को इम्प्रूव करने में या उसको बनाने में मदद करती हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डब्ल्यूबीसी। कौन सा पश्चिम से पूर्व की ओर पहाड़ों का सही क्रम है? तो दोस्तों यहाँ पर मेघालय की आपको कुछ हिल्स दी हुई हैं, इनको हमको पश्चिम से पूर्व की ओर यानी कि वेस्ट से ईस्ट की ओर सही क्रम में व्यवस्थित करना है। तो गारो, खासी और जैंतिया जो है दोस्तों ये मेघालय की हिल्स हैं और इनका सही क्रम है ऑप्शन नंबर वन। सबसे वेस्ट में है गारो, उसके बाद है खासी और सबसे ईस्ट में है जैंतिया हिल्स। ठीक है, तो आपको अगर एग्जाम में पूछा जाता है कि इनको पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए तो ये हो जाएगा Garo, Khasi, Jaintia. Option number A is right answer. Next question है, कौन सी घटना असहयोग आंदोलन को वापस लेने का मुख्य कारण थी? What was the main reason to withdraw the non cooperation movement. दोस्तों महात्मा गांधी के नेतृत्व में 1920 में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट यानी कि असहयोग आंदोलन शुरू किया गया था, लेकिन 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड हो गया, वहां पर हिंसा होगी, जिससे क्षुब्ध होकर गांधी जी ने जो है ये असहयोग आंदोलन जो है वो वापस ले लिया। तो उसका मेन कारण क्या था? चौरी चौरा कांड। Option number B is right answer. हरा थोथा विट्रियोल जिसका रासायनिक नाम क्या है? What is the another name of green vitriol. ठीक है दोस्तों, तो ग्रीन विट्रियोल का जो रासायनिक नाम है वो है ferrous sulphate. Option number A is right answer. Ferrous sulphate also known as green vitriol. जब शरीर में ब्लड की कमी हो जाती है तो जो ग्रीन विट्रियोल है यानी कि फेरस सल्फेट है, ये ब्लड के फॉर्मेशन में मदद करता है, इसीलिए इसको मेडिसिन में यूज किया जाता है। और दोस्तों यहाँ से एक क्वेश्चन और बनता है कि ऑयल ऑफ विट्रियोल किसे कहा जाता है?
ऑयल ऑफ विट्रियोल। तो सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि एच टू एस ओ फोर को ऑयल ऑफ विट्रियोल कहा जाता है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, इसीलिए इसको ध्यान में रखेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के संविधान में संघ सूची या फिर सूची वन किस अनुसूची में दी गई है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अपनी पॉलिटी की वीडियोस में इनको करा चुका हूं। In which schedule of the Indian constitution union list is described? तो जो यूनियन लिस्ट, राज्य सूची और समवर्ती सूची यानी कि स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट है, ये सभी सूचियां जो है दोस्तों ये सातवीं अनुसूची में डिस्क्राइब की गई हैं, seventh schedule of Indian constitution. संघ सूची में जिसको कि सूची वन कहा जाता है दोस्तों, यूनियन लिस्ट, इसमें टोटल 98 सब्जेक्ट हैं। स्टेट लिस्ट यानी कि राज्य सूची में 59 सब्जेक्ट हैं और कॉन्करेंट लिस्ट यानी कि समवर्ती सूची में 52 सब्जेक्ट हैं। तो इनकी कितने नंबर ऑफ सब्जेक्ट भी आप याद रखेंगे। इंसुलिन हार्मोन की खोज किसने की थी? Who discovered insulin hormone? दोस्तों इंसुलिन हार्मोन जो है ये एक प्रकार का पेप्टाइड हार्मोन है जो कि पेनक्रियाज के आइलेट ऑफ लैंगरहैंस की बीटा सेल्स से स्रावित होता है। इसका मेन काम क्या होता है? ब्लड ग्लूकोज लेवल को मेंटेन करना। 1923 में बैटिंग और बेस्ट नाम के दो वैज्ञानिकों ने, दो कैनेडियन वैज्ञानिकों ने इसकी खोज की थी, जिसके लिए उन्हें नोबेल प्राइज भी दिया गया था मेडिसिन के फील्ड में। ठीक है, तो ये क्वेश्चन एग्जाम में काफ़ी बार पूछ लिया जाता है, बैटिंग एवं वेस्ट। अगला प्रश्न है, किस वर्ष भारतीय लघु उद्योग bank small industrial development bank of India, जिसको कि शॉर्ट फॉर्म में सिडबी कहा जाता है, उसको किस वर्ष स्थापित किया गया था? तो दोस्तों सिडबी को 2 अप्रैल 1990 को, 2 अप्रैल 1990 को इसको स्थापित किया गया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, nine one nine nine zero उन्नीस सौ नब्बे। दोस्तों ये डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज के अंडर में आने वाली एक संस्था है जिसका हेडक्वार्टर लखनऊ में है। इसका हेडक्वार्टर याद रखेंगे, इसको पूछा जाता है। और करंट अफेयर्स की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। इसके चेयरमैन का नाम, इसके चेयरमैन का नाम है मोहम्मद मुस्तफ़ा। ठीक है, सिडबी के चेयरमैन का नाम क्या है? मोहम्मद मुस्तफ़ा। और इसका फुल फॉर्म क्या है? Small industrial development bank of India. अगला प्रश्न है, किसी देश के सर्वोच्च विधायी निकाय द्वारा किए गए संविधान में परिवर्तन को क्या कहा जाता है? What is called a change in the constitution made by the supreme legislative body of a country? तो जो देश का विधायी निकाय होता है सर्वोच्च, यानी कि जो सदन होता है, तो उसके द्वारा संविधान में परिवर्तन को संवैधानिक संशोधन या फिर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कहा जाता है। और इंडिया के अंदर आर्टिकल 368 के तहत हम संविधान में संशोधन कर सकते हैं। तो आप कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का आर्टिकल जरूर याद रखिए, ये एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जाता है।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है उत्तरांग उत्तरांचल या फिर Uttarakhand, Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal and Sikkim have common frontier with. तो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम, इन स्टेट्स की जो कॉमन सीमाएं हैं वो कौन से देश के साथ हैं, इन इन राज्यों की सीमाएं किस देश के साथ मिलती हैं? तो इन सभी राज्यों की सीमाएं दोस्तों नेपाल के साथ मिलती हैं। ठीक है, इसको ध्यान में रखेंगे। उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम की सीमाएं नेपाल के साथ मिलती हैं। किसका मकबरा भारत का पहला बाग मकबरा था? Which was the first garden tomb in the Indian subcontinent. तो दोस्तों गार्डन टॉम्ब था सबसे पहला हुमायूं का। मुगल बादशाह हुमायूं का मकबरा जो था वो सबसे पहला गार्डन टॉम्ब था जिसको कि 1570 ईस्वी में बनाया गया था और ये दिल्ली में प्रेजेंट है और यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में आता है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Humayun. निम्नलिखित में से कौन सा भारत में स्थायी कार्यपालिका का एक हिस्सा है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which of the following is a part of permanent executive. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रशासनिक सेवक या फिर सिविल सर्वेंट। जो प्रशासनिक सेवक है दोस्तों वो जो है स्थायी कार्यपालिका का एक हिस्सा होता है। जो प्रधानमंत्री, चीफ मिनिस्टर या फिर अन्य जो मंत्री होते हैं उनको जनता द्वारा सिर्फ पाँच वर्ष के लिए चुना जाता है, परंतु जो सिविल सर्वेंट होता है वो सरकार द्वारा आयोजित परीक्षा क्लियर करके आता है और स्थायी कार्यपालिका के रूप में सेवानिवृत्ति तक अपनी सेवाएं देता है, यानी कि वो जब तक रिटायरमेंट नहीं हो जाएगा तब तक वो कार्यपालिका का हिस्सा रहेगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रशासनिक सेवक। सॉरी। अगला प्रश्न है दोस्तों, आरबीसी में हीमोग्लोबिन की प्रतिशतता कितनी होती है? Percentage of haemoglobin in RBC. तो हमारी लाल रक्त कणिकाओं में आरबीसीज में 34 टू 35% हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है। Option number B is right answer. दोस्तों आरबीसी जो है वो उसका फॉर्मेशन होता है बोन मैरो में, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछते हैं। बोन मैरो यानी कि अस्थि मज्जा इसको हिंदी में बोलते हैं। आरबीसी का फॉर्मेशन अस्थि मज्जा में होता है और इसकी लाइफ स्पान जीवन काल होता है 120 डेज। ये दो पॉइंट आप याद रखेंगे यहाँ से, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म भारतीय संविधान के अनुसार गलत है? Which of the following pairs is wrong. तो दोस्तों और सब सही हैं। पार्ट टू के अंदर नागरिकता आती है, पार्ट फोर के अंदर डीपीएसपी आती है यानी कि directive principle of state policy, और फोर्थ ए के अंदर फंडामेंटल ड्यूटीज आती हैं, लेकिन पार्ट नाइन के अंदर यूनियन टेरिटरी नहीं आती हैं। पार्ट नाइन के अंतर्गत आती हैं दोस्तों पंचायत का जो उल्लेख है, हमारी जो पंचायत होती हैं उनका उल्लेख है पार्ट नाइन के अंदर। और जो केंद्र शासित प्रदेश हैं, यूनियन टेरिटरी हैं, इनका उल्लेख है पार्ट एट के अंदर, ठीक है, पार्ट एट के अंदर। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर, ये गलत है, ठीक। ऑप्शन नंबर फोर पार्ट नाइन के अंदर आती है पंचायत, न कि यूनियन टेरिटरीज, ठीक है। और इंडिया के संविधान में टोटल बाईस पार्ट हैं, ये भी आप याद रखेंगे। कितने पार्ट हैं? टोटल बाईस पार्ट हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक एकल कोशिका का उदाहरण है जो अपना आकार बदल सकता है? Which of the following is an example of single cell that can change its shape. तो अमीबा जो है दोस्तों एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है जो कि यूनिसेक्सुअल मेथड द्वारा दो या दो से अधिक टुकड़ों में बंटकर प्रजनन करता है और लगातार अपना शेप चेंज करते रहता है। ठीक है, तो इसीलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, amoeba. स्नेहक वे पदार्थ होते हैं जो कि रिड्यूस फ्रिक्शन यानी कि घर्षण को कम करते हैं। Lubricants are substance that reduce frictions. दोस्तों लुब्रिकेंट्स जो है दो गतिशील सरफेस के बीच में लगाया जाता है ताकि फ्रिक्शन कम हो सके और जो कार काम की एफिशिएंसी है वो बढ़ जाए और सतह जो है वो जल्दी ना घिसे। ठीक है, तो इसीलिए स्नेहक या फिर लुब्रिकेंट वे पदार्थ होते हैं जो जो फ्रिक्शन होता है उसको कम करते हैं। Option number B is right answer. निम्नलिखित में से किसकी ऊर्जा सबसे अधिक है? Which of one among the following has the highest energy. तो ब्लू लाइट या जो नीला प्रकाश होता है उसकी एनर्जी सबसे अधिक होती है। दोस्तों स्पेक्ट्रम में आपको ध्यान होगा, मैंने विबग्योर आपको पढ़ाया हुआ था, यानी कि सबसे ज़्यादा होती है वायलेट की, फिर होती है इंडिगो और ब्लू की, फिर होती है ग्रीन, फिर येलो, ऑरेंज और रेड। तो इसके हिसाब से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नीला या फिर इंडिगो। ठीक है, किस मृदा को रेगुर मृदा के रूप में भी जाना जाता है? Which soil is also known as regur soil. दोस्तों काली मिट्टी को यानी कि ब्लैक सॉइल को रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है। जो काली मिट्टी है वो कपास के लिए सर्वश्रेष्ठ मिट्टी है, कॉटन के उत्पादन में इसको बहुत अच्छा माना जाता है और यह मेनली दक, दक्कन के पठार यानी कि डेक्कन प्लेट्यू में पाई जाती है और इसमें नमी रोकने की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है और ये बहुत ही महीन और बारीक होती है। ठीक, तो रेगुर मृदा के रूप में किसे जाना जाता है? काली मृदा या फिर ब्लैक सॉइल को। क्रिप्स मिशन ब्रिटिश सरकार द्वारा पूर्ण भारतीय सहयोग को सुरक्षित करने के लिए किस वर्ष किया गया एक प्रयास था? दोस्तों 1942 में द्वितीय विश्व युद्ध में इंडिया का सहयोग प्राप्त करने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा क्रिप्स क्रिप्स प्रस्ताव भेजा गया। ठीक है, तो क्रिप्स प्रस्ताव किस साल आया था? 1942 में आया था। जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ तो इंडियनों का सहयोग के लिए ये क्रिप्स मिशन जो है वो इंडिया आया था। तो इसका ध्यान रखेंगे, इसका सन जो है वो एग्जाम में पूछ लिया जाता है 1942। अगला प्रश्न है, प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? What kind of wave is light wave. तो प्रकाश तरंग दोस्तों एक प्रकार की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक विद्युत चुंबकीय तरंग हैं और जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं वो हमेशा अनुप्रस्थ तरंग या फिर ट्रांसवर्स वेव्स होती हैं। ठीक, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अनुप्रस्थ तरंग या फिर ट्रांसवर्स वेव्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
डाक टिकट संग्रहण को बढ़ावा देने के लिए 3 नवंबर 2017 को लोकार्पित योजना कौन सी थी? तो ये पेपर जो है ये 2017 का पेपर है, तो उस समय का करंट अफेयर्स में पूछा गया है। तो दोस्तों सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा जो स्टूडेंट्स हैं सिक्स से लेकर नाइन्थ तक, उनमें डाक टिकट की जो हॉबी है उसको बढ़ावा देने के लिए दीनदयाल स्पर्श योजना का लॉन्च किया गया। तो डाक टिकट से संबंधित कौन सी योजना है? दीनदयाल स्पर्श योजना। अगला है दोस्तों, कौन सा लेंस सामान्यतः उस पर गिरने वाले प्रकाश को अंदर की ओर मोड़ देता है? Which lens normally turns the light inward falling on it. तो उत्तल लेंस जो है अपने ऊपर पड़ने वाली लाइट को अंदर की ओर मोड़ देता है। उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस भी कहा जाता है। Option number one convex lens is right answer. तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए और आने वाली वीडियोस के लिए चैनल पे बने रहिए। थैंक यू। जय हिंद, जय Bharat। Have a nice day.